आपके हिसाब से किसी राजा के लिए क्या बेहतर है, उसका धार्मिक लगना या धार्मिक होना? और इस सवाल का जवाब देंगे Machiavelli. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Machiavelli के Religion पे विचार को लेके, और वो कैसे अलग था उस समय का जो विचार था और इतना कंट्रोवर्शियल क्यों है वो भी जानने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, Machiavelli लिखने की कोशिश कर रहे हैं 1513 से लेके 1530 के दौर में। वहाँ पे वो किताबें लिखते हैं, एक किताब है The Prince, एक किताब है the Discourses, और इन किताबों में उनका जो Religion को लेके विचार है वो निकल के आता है। Machiavelli के अगर आप इतिहास देखने की कोशिश करेंगे तो वो Italy के रहने वाले थे। Italy का एक हिस्सा है Florence, और वहाँ पे जो शासन व्यवस्था थी उस शासन व्यवस्था में स्टेबिलिटी नहीं थी, जिसका बहुत हद तक वो रीज़न मानते हैं Church को, क्योंकि Church बहुत बार सत्ता में इन्वॉल्व था। तो ये बातें आपको पता होनी चाहिए कि Florence जहाँ वो रह रहे थे वहाँ पे जो instability थी उसके लिए वो Church को रिस्पॉन्सिबल मानते हैं। जो फॉरेन इन्वेजन उस समय हो रहे थे उनके दौर पे, चाहे फ्रेंच वाले या बाकी लोग करने की कोशिश कर रहे थे Italy के उस राज्य में, उसके लिए भी Church को रिस्पॉन्सिबल मानते हैं। तो इस वजह से उनका जो व्यू है Church को लेके, पहली बात तो वो Church को नेगेटिव डायमेंशन में देखते हैं, दूसरा है कि वो राज्य को कैसे देखते हैं वो भी उनके धर्म के विचार को प्रभावित करता है। वो राज्य को देखते हैं कि राज्य जो है वो हाईएस्ट लेवल है, क्योंकि वो अरिस्टोटल से प्रभावित होते हैं और उनको लगता है कि इंसान पहले अकेले में सफिशियंट नहीं है, तो वो फैमिली बनाता है, फैमिली के बाद कम्युनिटी बनाता है और कम्युनिटी के बाद राज्य बनता है। तो राज्य सबसे इंपॉर्टेंट है और राज्य के पास सारी शक्ति होनी चाहिए, Church या बाकी चीज़ें उसको गाइड नहीं करना चाहिए। तो पहला है कि जिस दौर में Machiavelli रहने की कोशिश कर रहे थे उस समय खासतौर पे टू स्वार्ड्स की थ्योरी चलती थी। मतलब है कि राजा भी रूल करेगा जो मोनार्क होगा, और जो Church का इंस्टीट्यूशन है वो भी रूल करेगा, वो भी टैक्स लेगा, और दोनों आपस में टकराते भी थे। तो इस वजह से Machiavelli को दिक्कत होती थी। तो Religion पे जब भी आप Machiavelli के विचार को देखने की कोशिश करें, आपको दो लेवल पे देखना है कि Machiavelli का Church पे विचार क्या है, दूसरा Machiavelli का Religion पे क्या विचार है। तो Church पे विचार उनका निगेटिव था, क्योंकि वो राज्य को बहुत पसंद करते थे और चाहते थे कि राज्य मजबूत हो, और खासतौर पे Italy का जो Church का व्यवस्था था उससे उनकी नाराजगी थी। अब Religion पे विचार पे आते हैं कि धर्म को वो कैसे देख, तो उनको ये पता था कि जो जनता होती है वो अनग्रेटफुल होती है, सेल्फिश होती है, और उनको ये भी पता था कि जनता बहुत धार्मिक होती है और धर्म के आधार पे जनता को बहुत आसानी से रूल किया जा सकता है। तो जब पहले वाली जो व्यवस्थाएं थी वहां धर्म अपने आप में इंड था कि धार्मिक होना, वर्चुअस होना, ये सब बहुत बड़ा गुण माना जाता था। Machiavelli के लिए वैसा नहीं है। Machiavelli के लिए धर्म एक यूटिलिटी का माध्यम है, नेसेसिटी का माध्यम है, मोरलिटी का माध्यम नहीं है। वो धर्म का इस्तेमाल इसलिए करना चाहते हैं ताकि राजा की सत्ता बची रहे। तो Church को नहीं पसंद करते ताकि राजा मजबूत रहे, राज्य मजबूत रहे। वो धर्म को भी इस्तेमाल करेंगे राज्य को मजबूत बनाने में। वो कैसे करेंगे वो देखने की कोशिश करते हैं। तो बताएंगे कि किसी भी राजा के लिए अपीयरेंस पे ज़्यादा फोकस होना चाहिए। वास्तव में आप क्या हैं वो मैटर नहीं करता, आप क्या दिखते हैं वो मैटर करता है। जनता जो बाहर देखती है उसके हिसाब से चलती है। तो आपको धार्मिक लगना है, और वो बोर्जिया करके एक पहले रूलर था उससे बहुत प्रभावित हैं, उसकी टैक्टिक से बहुत प्रभावित हैं कि कैसे वो अपीयरेंस के माध्यम से रूल करता है। तो कहेंगे कि राजा के लिए ज़रूरी है कि वो धार्मिक लगे, क्योंकि अगर वो धार्मिक लगता है तो जनता के नज़र में वो रिस्पेक्टेबल हो जाता है, क्योंकि जनता धर्म को बहुत रिस्पेक्ट करती है। दूसरा है कि जब भी राजा धर्म के नज़दीक होता है तो ऐसा माना जाता है कि गॉड के बहुत नज़दीक है, इस वजह से भी उसकी रिस्पेक्ट होती है। तीसरा वो बताते हैं कि जब भी धार्मिक होगा राजा, दिखने में अपीयरेंस में धार्मिक होगा, तब वो जनता के जो भी रेजिस्टेंस होंगे, जो रिवोल्ट होगा, उसको बहुत आसानी से दबा देगा। कि जनता कहीं रोजगार के बारे में या अपने भोजन के बारे में बातें करेगी तो आप उनको कह सकते हैं कि आप कहीं ना कहीं राज्य के खिलाफ जाने की कोशिश कर रहे हैं और एक धार्मिक राजा के खिलाफ जाने की कोशिश कर रहे हैं, आप धर्म के खिलाफ जाने की कोशिश कर रहे हैं और इस वजह से आप उसको आसानी से दबा सकते हैं। तो धर्म का इस्तेमाल ना सिर्फ इसलिए करना है कि जनता ज़्यादा डिसिप्लिन में रहे, बल्कि धर्म का इस्तेमाल इसलिए भी कर सकते हैं कि ताकि जनता रिवोल्ट भी ना करे और जब रिवोल्ट करे तब भी आप दबा पाएँ। और ये बातें उन्होंने इतिहास से सीखी। इतिहास में कुछ रूलर्स का वो एग्जाम्पल देते हैं जिन्होंने इस तरह से करा है और रूल करा है। तो ये बातें हो गई चर्च के बारे में उनका विचार क्या था, धर्म के बारे में उनका जो विचार है वो यूटिलिटी वाला है कि धर्म की उपयोगिता कहाँ है जनता को कंट्रोल करने में। अब कुछ बातें और भी हैं। धर्म और नैतिकता को लेकर उनका क्या विचार था। उस समय जो दौर था वो देखेंगे तो उसमें क्रिश्चियन मोरालिटी बहुत चल रही थी। उसके हिसाब से कुछ गुण होते हैं जो राजा में होने चाहिए। ये कहा जाता था कि राजा को दयावान होना चाहिए, राजा को चैरिटी करनी चाहिए, ये सारी बातें कही जाती थी। अब Machiavelli इस चीज़ से एग्री नहीं करेंगे। वो कहेंगे कि जो बातें आप कहने की कोशिश कर रहे हैं ये बाहर से बहुत अच्छी लगती हैं, लेकिन वास्तव में राजा अगर ऐसा हो जाएगा तो बहुत बार उसका राज्य ही नहीं रहेगा, क्योंकि आसपास इतने चालाक लोग हैं, मानव या जो जनता है वो इतनी चालाक है, तो राजा अगर इतना अच्छा होगा और हमेशा अच्छा ही काम करेगा तो राजा नहीं बना रह सकता। तो राजा के लिए बहुत बार ऐसे काम करने पड़ते हैं जो कि इस मोरालिटी के बियॉन्ड है, वो अनइथिकल होंगे और वो जायज़ भी होंगे, क्योंकि राजा को अपना राज्य बचाना है और उसके लिए काम करना पड़ेगा। तो Machiavelli ना सिर्फ चर्च के बारे में बातें करते हैं, Religion के बारे में बातें करते हैं, वो नैतिकता के बारे में भी नए तरीके से देखते हैं कि जो धर्म आधारित नैतिकता है उसके बियॉन्ड जाना है आपको। जो धर्म बता रहा है वही नैतिकता नहीं है। राजा के लिए बड़ी नैतिकता यह है कि राज्य कैसे बचाया जाए, सत्ता कैसे बचाई जाए, जनता पे रूल कैसे किया जाए, ना कि चैरिटी या धर्म बता रहा है। तो वो नए नैतिकता की बात करेंगे जो मानव स्वभाव पे, जो इतिहास पे बेस्ड होगा, जो रियलिटी पे बेस्ड होगा, ना कि चर्च धर्म पे बेस्ड होगा। तो Machiavelli के धर्म पे विचार को जब भी आप देखने की कोशिश करें, वो चर्च और स्टेट के सेपरेशन के बारे में बातें करेंगे कि चर्च को स्टेट के मैटर पे इंटरवीन नहीं करना चाहिए, उस पर बातें नहीं करनी चाहिए। और कहीं ना कहीं यही सेकुलरिज्म का बाद में कारण बनता है और सेकुलरिज्म की बातें यहाँ से निकल के आती है। तो बहुत लोग Machiavelli को पहला मॉडर्न थिंकर मानते हैं, सेकुलरिज्म का फादर मानते हैं, इसी वजह से, क्योंकि वो चर्च को राज्य से अलग करने की कोशिश करते हैं कि धर्म अलग डोमेन है, राज्य और सत्ता अलग डोमेन है, वहाँ धर्म को नहीं आना चाहिए। लेकिन ये राजा धर्म का कैसे इस्तेमाल करेगा इसके बारे में बातें करते हैं, नई नैतिकता के बारे में बातें करते हैं, जहाँ पे नए तरीके के गुण होंगे, जहाँ राजा फॉक्स और लायन की तरह होगा, जहाँ वो डर के माध्यम से रूल करेगा, ना कि वर्च्यू के माध्यम से रूल करेगा। तो ये सब बातें होती हैं। तो Machiavelli को जब आप पढ़ने की कोशिश करें तो उनके धर्म पे जो विचार हैं उसको समझने की कोशिश करें कि उसको किस कॉन्टेक्स्ट में लिखने की कोशिश कर रहे थे, एक नया देश बनाने की कोशिश कर रहे थे, एक स्ट्रांग मोनार्की वो चाहते थे, इस वजह से वो धर्म के बारे में ऐसा बोलते हैं। और उस समय का जो चर्च था वो करप्ट चर्च था और पुनर्जागरण हो रहा था, तो इन सारी वजहों से Machiavelli ऐसा बोलने की कोशिश करते हैं।
अब इसके अगेंस्ट बहुत सारे थिंकर्स होंगे, जैसे गांधी जी की बात करें तो धर्म और राजनीति को मिलाने के बारे में बातें करते हैं। कुछ और थिंकर्स हैं जो सेकुलर थिंकर हैं, जो धर्म और राजनीति को अलग करने के बारे में बातें करेंगे। लेकिन अगर भारत के डोमेन में हमें सेकुलरिज्म की बातें करनी है तो एक थिंकर हैं जिनका नाम है राजीव भार्गव, वो आपको पढ़ने चाहिए, जो बताते हैं कि भारत का जो सेकुलर मॉडल है वो बाकी दुनिया से अलग है। वो केवल सेपरेशन की बात नहीं करता, वो अलग तरीके की व्यवस्थाओं की बातें करता है। तो हमने Machiavelli का जो Religion पे विचार है वो जानने की कोशिश करी, सेकुलरिज्म पे क्या विचार है वो जानने की कोशिश करी, Church पे क्या विचार है वो जानने की कोशिश करी, इंसान को कैसे कंट्रोल करना है धर्म के माध्यम से वो जानने की कोशिश करी। तो अगर आपको भी लगता है कि आज के दौर में भी कोई रूलर है जो धर्म का इस्तेमाल करके लोगों को कंट्रोल कर सकता है या कर रहे हैं, तो आपको कमेंट करके बताना है कि वो कौन है और क्या बेहतर तरीके हो सकते हैं धर्म के बारे में। क्या धर्म का नैतिकता में आना ज़रूरी है, क्या धर्म का शासन व्यवस्था में आना ज़रूरी है? ऐसे बहुत सारे सवाल हैं जिनके जवाब आपको देने चाहिए। तो कमेंट करके बताइए कि धर्म और राजनीति सेकुलरिज्म में आपको कौन से वीडियोस चाहिए। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।